Friends, PDP-M knowledge में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो हम आपको जीके के एनवीएस और जो एमटीएस, सीएचएसएल सबके रिगार्डिंग मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू बता रहे थे, उसका आज हम देखते हैं पार्ट नंबर थ्री। इससे पहले के वीडियो में हमने आपको पार्ट वन और पार्ट टू जिसमें twenty twenty MCQ previous year के बता चुके हैं। तो आज आइए देखते हैं पार्ट नंबर थ्री का क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। उत्तर पश्चिम में भारत की भूमिगत सीमा किस देश से जुड़ी है? आपको बताना है कि उत्तर पश्चिम में जो भारत की जो सीमा है वो किससे जुड़ी हुई है। तो इसका राइट आंसर होगा पाकिस्तान। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, भारत सेवक समाज की स्थापना किस महान व्यक्ति ने किया था? तो आपको बताना है भारत सेवक समाज की स्थापना किसने किया था। तो इसका राइट आंसर होगा गोपाल कृष्ण गोखले। ये सब आपके प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू हैं। फोर्टी थ्री, आईने अकबरी किताब को किसने लिखा था? आपको बताना है कि आईने अकबरी किताब किसने लिखा था। जिसका राइट आंसर होगा Abul Fazl. Question number forty four, सबसे पहले किस मुसलमान ने पुराण का अध्ययन किया था? आपको बताना है कि कौन सा ऐसा मुसलमान था जो कि सबसे पहले पुराण का अध्ययन किया था। जिसका राइट आंसर होगा Al Biruni. Question number forty five, Bharat की जलवायु किस तरह की कहलाती है? आपको बताना है कि जो हमारे यहाँ की जलवायु है वो कैसी है। तो उष्णकटिबंधीय मानसून। क्वेश्चन नंबर अब SSC GD GK question PDF, important PDF है, हम आपको इसको बताने जा रहे हैं। ये देखिए एसएससी जीडी का इसके रिगार्डिंग है, यहाँ पे इसको हम आपको बताने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, मानसून शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? एसएससी जीडी जीके का है एक क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर में आया हुआ था, इसी को हम रिपीट करा रहे हैं। आप कोई भी वीडियो स्किप न कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, मानसून शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई? तो इसका राइट आंसर होगा अरबी। अरबी लैंग्वेज से मानसून शब्द की उत्पत्ति हुई है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, भारत का पहला न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन कहाँ पर बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा तारापुर। तारापुर में पहला न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन बनाया गया था। और पूछ रहा है फोर्टी एट में कि राजभाषा आयोग को कब समाप्त किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा nineteen seventy six. Question number forty nine, हमारे देश में कब से कागजी मुद्रा का चलन माना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा एटीन सिक्सटी टू, अठारह सौ बासठ। Question number fifty, atom bomb के सिद्धांत का आधार क्या है? एटम बम के सिद्धांत का आधार आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा नाभिकीय विखंडन।
Question number fifty one, hydrogen bomb को किसने बनाया था? इसका राइट आंसर होगा Edward Teller. Question number fifty two, junk email और जंक ईमेल को और किस नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर स्पैम, इसका राइट आंसर है स्पैम। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, पहली बार जैन सभा का आयोजन कहाँ पर हुआ था? आपको बताना है पहली बार जैन सभा का आयोजन कहाँ हुआ था। तो इसका राइट आंसर है पाटलिपुत्र। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या हैं? इसका राइट आंसर है संघ, धम्म, बुद्ध। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, हमारे देश में पुराणों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर होगा eighteen. Question number fifty six, प्राचीन काल में अवंतिका किस शहर का नाम था? प्राचीन काल में अवंतिका किस शहर का नाम था? तो इसका राइट आंसर होगा Ujjain. Question number fifty seven, Alha Udal का संबंध कहाँ से था? इसका राइट आंसर होगा महोबा से। सरकारी खर्च को नियंत्रित करने का प्राधिकारी कौन होता है? सरकारी खर्च को नियंत्रित करने का प्राधिकारी कौन होता है? सो, इसका राइट आंसर होगा वित्त मंत्रालय। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, राफेल लड़ाकू विमान को किस कंपनी ने बनाया है? इसका राइट आंसर होगा Dassault Aviation. Question number sixty, कौन सी भारत की मिसाइल टैंक प्रतिरोधी है? इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का राइट आंसर होगा नाग मिसाइल। ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। ये आज पार्ट नंबर थ्री है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट पार्ट के लिए चैनल पे विजिट करते रहें। Thank you.